Hello everyone, hope you all are good. My name is Uttima and here we are starting our chapter number 3 that is synthetic fiber and plastic. So what we are going to study in this chapter, इस chapter में हम क्या पढ़ेंगे? पहली चीज़ जो हम इस chapter में पढ़ेंगे that is fiber. क्या पढ़ेंगे हम? Fiber. What we are going to know, will be knowing कि fiber actually होता क्या है, ठीक है? उसके बाद हमें पता करना होगा या हम जानेंगे कि ये Fibres जो होते हैं ये हमें कहाँ कहाँ से मिलते हैं, ओके? और you can say we'll be studying the sources of fibre. क्या ये जो Fibre है हमारे सराउंडिंग में नेचर में मिलते हैं या फिर ये नेचर में नहीं मिलते? So will be knowing one and one, हम हर एक चीज़ के बारे में जानेंगे। In the topic plastic, plastic में हम, हम plastic के बारे में बहुत कुछ जानते हैं नॉर्मली। तो अगर हम अपने अपनी सराउंडिंग में देखें तो there are so many plastic products, ठीक है। हम अपने आसपास देखें तो बहुत सारे plastic प्रोडक्ट्स का यूज़ करते हैं। अगर हम अपनी बॉटल की कैप को लें, टॉयज़ को लें, ठीक है, एंड अगर हम अपनी व्हीकल को ही देख लें तो हमारे व्हीकल में भी बहुत सारे जो प्रोडक्ट्स होते हैं वो, अ, plastic से बने होते हैं, okay. So plastic is everywhere around us. So इस टॉपिक में plastic के बारे में हम जानेंगे, will be knowing about types of plastic, okay, कि plastic कैसे बनता है, इसके टाइप्स क्या होते हैं, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं। फिर हम ये भी जानेंगे कि plastic और environment का क्या रिलेशन है, ओके, कि अगर plastic environment में ज़्यादा होती है तो environment हेल्दी होता है या नहीं होता है। ये क्वेश्चन, ये आंसर तो हमें ऑलरेडी पता है, बट इसको हम और अच्छी तरीके से डीपर इसको अच्छे से समझेंगे। Okay, so let's start this chapter. Okay, so fibre, fibre as you can see in this picture, आप पिक्चर में देख सकते हो कि Fibres कैसे दिख रहे हैं आपको, पतले से thread like. So fibres are thin. अगर आपसे कोई डेफिनेशन पूछे कि what is fibre, so you can say thin thread like structure, ठीक है, thin thread like structure is called fibre, ठीक है। अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं आपको दूं, नॉर्मल जो आप अगर आम खाते हो, आम में आपने देखा है जब वो उसकी एंड पे जब उसकी सिर्फ बीज जो गुठली जिसे हम कहते हैं जब बचती है तो आप उसके देखते हो कैसे बाल जैसे ऐसे ऐसे हो जाते हैं। आप उसका अगर एक छोटा सा पार्ट दो, एक सिंगल अगर आप देखो तो वो Fibre होता है। Fibre हमेशा उसकी तरह ही दिखता है। तो Fibre आपको कोई बड़ी सी रस्सी या पतली सी रस्सी या ऐसा नहीं दिखेगा। एक्चुअली Fibre बहुत ही थिन होता है। वो बस आप आम को इमेजिन कर लो, आम का जो आखिरी का जो, जो ऐसे आपको बाल जैसा दिखता है छोटा छोटा, जो शीड जिसको कह सकते हैं आप, एंड में जो बचता है, that is fibre.
लेकिन क्या आम से हम फाइबर लेते हैं? नो, वी डोंट टेक। वैसे तो फाइबर हमारे सराउंडिंग में बहुत सारे फूड मटेरियल्स में है, लेकिन हम सबसे fibres नहीं ले सकते। रीज़न क्योंकि उनसे क्लोथ्स अच्छे नहीं बनेंगे। So we look for some ऐसे हम प्लान्स, हम ऐसी जगहों से फाइबर को ऑब्टेन कर सकते हैं, करते हैं जिससे कि हम लार्ज अमाउंट में अच्छे से कपड़े अपने fabrics को बना सकें। So what we have understood right now कि फाइबर क्या होते हैं। Fibre are thin thread like structure, एकदम पतले से धागे की तरह एक स्ट्रक्चर होता है, उसी को हम फाइबर कहते हैं। नाउ टाइप्स ऑफ फाइबर, हमारे सराउंडिंग में कितने टाइप के fibres हैं? पहली चीज़ natural fibre, the second one is synthetic fibre. आप इसको कह सकते हो कि सोर्सेज ऑफ फाइबर भी कह सकते हो कि हमें जो, अ, फाइबर है वो नेचर से मिलता है और कुछ हम लैब्स वगैरह से। सोर्सेज की बात करें तो there are two sources, plants and animals. Plants and animals से हम जो नेचुरली fibres को बना सकते हैं, ठीक है। अब आप कहोगे कौन से प्लांट्स, ओके, तो प्लांट्स जैसे कि आप कॉटन ले लो, फिर जूट को ले लो, ठीक है। ये जो बेसिक, ये नॉर्मली इसके आपको कपड़े मिल ही जाएंगे आपके सराउंडिंग में, ठीक है। अगर आप एनिमल की बात करो तो आप जो ठंडी में वुलन क्लोथ्स नहीं पहनते हो आप, that is, उसके बाद सिल्क के क्लोथ्स जो आप पहनते हो वो भी हमें क्या एनिमल से मिलता है। Then what we have understood, हमें अभी क्या समझा, हमने समझा कि fibres जो होते हैं वो दो तरह के होते हैं, natural fibres होते हैं, synthetic fibres होते हैं। Natural fibre जो कि हमें नेचर से मिले, अब नेचर से कहाँ कहाँ से मिलते हैं, मैंने भी बताया, प्लांट से मिलते हैं एंड एनिमल से मिलते हैं। Now it's time for us to understand synthetic fibre क्या होते हैं। Synthetic fibres are fibre which are made from the chemicals, जिनको हम केमिकल से बनाते हैं, ठीक है। So these are the fa-, uh, these are the fibers which are made from the chemicals. Now question comes to my mind, हमें chemicals से, अ, कपड़े बनाने की ज़रूरत क्यों है भाई? हमें अगर नेचर से मिल रहा है, इतनी अच्छा हमें फैब्रिक मिल रहा है या फाइबर मिल रहा है, तो why do we need to, uh, make, uh, fib-, fabrics from the, uh, chemicals? क्यों हमें केमिकल से बनाने की ज़रूरत है? इसका आंसर ये है कि हमारे सराउंडिंग में अगर आप देखो तो पॉपुलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, ठीक है, और जो नेचुरल थिंग है उस पर बर्डन ज़्यादा बढ़ रहा है, ठीक है। यानी कि आ, इंसान को ज़्यादा से ज़्यादा, अ, प्लांट्स और ज़्यादा से ज़्यादा एनिमल से अपना, अ, फाइबर बना लेना पड़ेगा, तो उससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ कटेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एनिमल्स एक्सप्लॉइट होंगे, ठीक है। इस तरीके से इसको रोकने के लिए या इसका एक सॉल्यूशन ही समझ लीजिए कि ये जो synthetic fibres जो बने हैं कि इसका एक सॉल्यूशन ही है। प्लस synthetic fibres जो होते हैं वो आपको चीपर होते हैं और उनकी काफ़ी सारी ऐसी प्रॉपर्टीज़ होती है जो उन्हें जिन, जिन, जिनके कारण हम synthetic fibre को ज़्यादा प्रिफर करते हैं। ओके, जैसे कि इनकी ड्यूरेबिलिटी, आप अगर कॉटन, आप natural fibre की ड्यूरेबिलिटी देखो, ड्यूरेबिलिटी यानी कि natural fibres कम चलते, कम समय तक चल पाते हैं, ठीक है। वेयर जो synthetic fibre है बहुत लंबे समय तक आपको, आप उन्हें यूज़ कर सकते हो, ठीक है। Now natural and synthetic, so here you can see that, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि जो natural fibres होते हैं ये हमें कहाँ से मिलते हैं, नेचुरल सोर्सेज से मिलते हैं, जैसे plants and animals. Synthetic fibres हमें कहाँ से मिलते हैं, केमिकल से मिलते हैं, ठीक है। अब इनकी खुद की भी कुछ प्रॉपर्टीज़ होती है जिनके बारे में मैंने आपको बताया कि जैसे कि ये, ये पुअर ऑब्जर्वेंट यानी कि बहुत जल्दी सूख जाते हैं, ड्राई क्विकली, ऐसी बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनको हम आगे अभी इस chapter, इस वीडियो में आगे हम देखेंगे, ठीक है। Okay, now monomer and polymer. चलिए मोनोमर, अब हम फोकस कर रहे हैं सिर्फ तो सिर्फ synthetic fibre के बारे में। अब हमारे दिमाग में क्वेश्चन आता है कि चलो ये जो synthetic fibres होते हैं ये माना हमने केमिकल से बनते हैं, अब ये कौन से केमिकल से बनते हैं और कैसे बनते हैं इनके बारे में अब हम जानते हैं। सब्सटेंस जिनसे ये बने होते हैं, जैसे कि जिनसे ये मोनोमर्स एंड पॉलीमर्स से बने होते हैं, ठीक है। जो हमारे synthetic fibres होते हैं ये मोनोमर्स एंड पॉलीमर्स से बने होते हैं। अब ये क्या होते हैं, the substance are very small particle, ये बहुत ही छोटे होते हैं। A single unit which make a large molecule by repeated combination of small unit is called monomer, ठीक है। अब यहाँ ये कह रहे हैं कि एक सपोज कर लो कि एक आप माला आपके पास है, आपको एक माला बुन रहे हो, उसमें आपने एक बीट डाली, दो बीट डाली, ठीक है, ऐसे करके आपने पूरी माला, पूरा आप कह सकते हो कि आपने नेकलेस या जो भी आप बना रहे हो आपने उसको कंप्लीट कर लिया। तो मोनोमर क्या होता है, मोनोमर ऐसे ही बने होते हैं, ये छोटे छोटे जो पार्टिकल मॉलिक्यूल जो होते हैं जब आपस में जुड़ करके बनाते हैं एक, उसको हम कहते हैं मोनोमर, ठीक है। अब पॉलीमर्स क्या होते हैं, polymers are large molecule made up of combination of large number of small repeated unit. अब यहाँ पर बोल रहा है कि एक मोनोमर, अब हमने ये देख लिया कि मोनोमर भी छोटे छोटे पार्टिकल से बना होता है। अब जब एक मोनोमर कंबाइन होता है, ऐसे मोनोमर्स बहुत सारे जब कंबाइन होते हैं तो वो बनाते हैं क्या, दे मेक अ पॉलीमर, ठीक है। तो कंफ्यूजन दूर करने के लिए चलो एक और बार हम इसको समझ लेते हैं। क्या समझ रहे हैं हम कि synthetic fibres किससे बनते हैं, synthetic fibres are made from from the chemicals, okay. अब ये chemicals क्या होते हैं आप समझ लीजिए, पॉलीमर्स होते हैं।
एक पॉलीमर, ये पॉलीमर किससे बनते हैं? ये पॉलीमर्स बनते हैं मोनोमर से, जो आप जिनको देख रहे हैं। मोनोमर्स क्या होते हैं? मोनोमर्स भी एक छोटे मॉलिक्यूल्स होते हैं, ठीक है, जो मोनोमर्स आगे खुद भी छोटे मॉलिक्यूल से बने होते हैं, ठीक है। तो मोनोमर्स जब कंबाइन होते हैं साथ में एक चेन बना लेते हैं तो वो एक पॉलीमर बनाते हैं और यही पॉलीमर्स synthetic fibres बनाते हैं, ठीक है। ओके, अब यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि पॉलीमराइजेशन क्या होता है, पॉलीमर बनाने का प्रोसेस। यहाँ पर आप बहुत अच्छी तरीके से देख सकते हो इस पिक्चर में कि कैसे अलग-अलग आपको मोनोमर दिख रहे हैं, ठीक है। अब यही मोनोमर जो है वो अपने आप को एक चेन में, एक लाइन में अटैच कर लेते हैं और बनाते हैं पॉलीमर। इस प्रोसेस को कहा जाता है पॉलीमराइजेशन। अब ये पॉलीमर क्या बना रहा है? ये पॉलीमर बना रहा है synthetic fibre. ओके, तो आपको कंफ्यूजन दूर हो गया। Now let's move on and understand, uh, further. Polymerization अभी हमने देखा क्या होता है, जब मोनोमर्स ज्वाइन होते हैं कैसे टुगेदर और क्या फॉर्म करते हैं, लार्ज मॉलिक्यूल फॉर्म करते हैं जिसे पॉलीमर कहा जाता है। इस रिएक्शन को, ठीक है, इस रिएक्शन को कहा जाता है पॉलीमराइजेशन रिएक्शन। ओके, नाउ क्या पॉलीमर्स जो होते हैं वो, अ, natural होते हैं या वो, अ, सिंथेटिक होते हैं? तो पॉलीमर्स को अगर हम देखें तो पॉलीमर्स एक्चुअली नेचर में भी पाए जाते हैं। एग्जाम्पल अगर हम लें तो कॉटन, नॉर्मल जो हम नेचुरल कॉटन जो हम पहनते हैं, ये भी एक तरह का पॉलीमर है। पॉलीमर किसका है? ग्लूकोज। यानी कि आपने ये जो ग्लूकोज देखा है, ग्लूकोज तो सबको पता है क्या होता है, ग्लूकॉन डी हमने सब सुना ही है। तो जब ग्लूकोज के मॉलिक्यूल्स आपस में एक लाइन बना लेते हैं, एक चेन बना लेते हैं, तो ये जो फाइबर बनाते हैं उससे बनता है कॉटन। सेम जो वूल होता है और सिल्क जो होता है, ये भी एक तरह के पॉलीमर से बनता है जिसको कहते हैं अमीनो एसिड। जैसे कि आप समझ सकते हो कि हमारे जो बाल होते हैं, बाल में हमारे कैरेटिन होता है, कैरेटिन भी एक तरह का क्या है, प्रोटीन होता है, ठीक है। तो ये भी एक तरीके से पॉलीमर्स हैं, वूल एंड सिल्क ये भी पॉलीमर्स ही होते हैं। Spider silk is one of the strongest natural polymer. तो स्पाइडरमैन मूवी सबने देखी होगी और जाना होगा किस तरीके से स्पाइडर उसका, उसका जो वेब है वो कितना स्ट्रांग होता है, ठीक है। तो ये जो स्पाइडर्स जो होते हैं जो अपना जाल वाल बनाते हैं, आपने अपने घरों में देखा होगा, तो इसके जो, अ, पॉलीमर्स होते हैं ये बहुत स्ट्रांग होते हैं। Okay, now let's move on to understand about the polymers from the synthetic. तो synthetic fibre में जो पॉलीमर्स यूज होते हैं उनके बारे में जानते हैं। Synthetic polymers are made from the chemical substance. They are plastic in nature. ये plastic की तरह होते हैं नेचर में। Example nylon and polyester. तो यहाँ पर दो एग्जाम्पल दिए हैं nylon एंड polyester के बारे में।
अब यहाँ पर एथिलीन, कुछ और एग्जाम्पल भी दिए हैं, जैसे कि एथिलीन के बारे में दिया हुआ है, ठीक है, कि ये सारे क्या हैं, ये सारे एक तरह के पॉलीमर्स हैं। तो एक और छोटा सा रिकैप ले लेते हैं, क्या समझा अभी तक हमने। अभी तक हमने ये समझा कि ये जो fibres होते हैं ये एक्चुअली बनते कैसे हैं, ये बनते हैं मोनोमर से। अब ये मोनोमर्स आपस में एक दूसरे से अरेंज हो जाते हैं तो फिर क्या बनाते हैं, पॉलीमर्स बनाते हैं। यही पॉलीमर्स जाकर के आगे fibres बनाते हैं। ये पॉलीमर्स नेचर में भी प्रेजेंट होते हैं और, अ, केमिकली भी बनाए जा सकते हैं। नेचर में जैसे हमने एग्जाम्पल लिया कॉटन, सिल्क एंड वूल, तो ये भी एक तरह के पॉलीमर्स हैं। अब हम बात कर रहे हैं सिंथेटिक यानी chemicals की, ऐसे पॉलीमर्स जो केमिकल से बनाते हैं। तो हमने यहाँ प्रीवियस एग्जाम्पल दिया nylon एंड polyester. यहाँ पे हमें एक मोनोमर के बारे में समझाया जा रहा है, बताया जा रहा है कि इथिलीन एक मोनोमर है जिससे कि हम petroleum निकालते हैं। petroleum आपने सबने देखा है, पेट्रोल, पेट्रोल सब जानते हैं उसके बारे में, ठीक है। तो ये जो इथिलीन है जिसका फॉर्मूला ये होता है, जब ये अपने आप को लाइन में अरेंज कर लेता है, यानी कि क्या कर रहा है, अब ये पॉलीमर बना रहा है, ठीक है। तो जब इथिलीन अपने आप को पॉलीमर बनाने जाता है तो क्या बनता है, तो ये एक तरह का plastic बनाता है जिसे हम पॉलीथीन कहते हैं। पॉलीथीन आप सबने यूज़ किया है, सब जानते हैं ना, ये जो plastic हम जो थैली वगैरह जो झिल्ली यूज़ करते हैं, that is also an polymer. Okay, now some polymers are made of two और मोर यूनिट। अब ज़रूरी नहीं है कि पॉलीमर को बनाने के लिए सिर्फ एक मोनोमर की ज़रूरत हो, ऐसा हो सकता है कि दो अलग-अलग मोनोमर साथ में मिल करके एक पॉलीमर बना रहे हो। एग्जाम्पल के लिए यहाँ इमेज में देख सकते हो कि ये एक अलग मोनोमर है और ये एक अलग मोनोमर है। तो जब ये आपस में कंबाइन हो रहे हैं तो ये क्या बना रहे हैं, ये nylon नाम का एक fabric बना रहे हैं जो कि सिंथेटिक है, ठीक है, जिसको हम अपने सराउंडिंग में देखते हैं और उसको हम पहनते भी हैं। अगर आपको ध्यान हो तो पैराशूट वगैरह आप सबने देखा है, तो पैराशूट जो होता है वो nylon से बनता है और nylon एक स्ट्रॉन्गेस्ट Fibre है, यानी कि अब तक का जो सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट Fibre अगर देखें तो nylon is the strongest fibre, जिससे कि आप जब, अ, माउंटेन क्लाइंबिंग करते हो ना तो जो रोप वगैरह बनती है वो nylon से ही बनती है, ठीक है। Okay, now, uh, wait minute, uh, let's understand more about the, uh, fibres in India. जानते हैं कि fibres इंडिया में कैसे थे, पुराने समय के बारे में बात करते हैं। इन द ईस्ट, ईस्ट की तरफ अगर हम अपने यहाँ पर देखें इंडिया में, ठीक है, तो यहाँ पर कॉटन, वूल, सिल्क, ये जो था ना, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर था। और अगर हम वेस्ट की तरफ देखें यानी यूरोप साइड अगर हम देखें तो वहाँ पर वूल एंड फर बहुत ज़्यादा ही और लेदर बहुत ज़्यादा पॉपुलर थे। रीज़न भी है क्यों, क्योंकि अगर हम वेस्ट को देखें तो वेस्ट में ज़्यादातर ठंडी है, ठंड रहता है ना। अगर हम यूरोप वगैरह को देखें, लंदन देखें, ये सब देखें तो वहाँ ठंड ज़्यादा रहती है। तो वहाँ पर पहले जो ज़्यादा fibres या fabrics जो यूज़ होते थे वो लेदर, वूल एंड फर होते थे। वेरएज हमारे साइड में इंडिया के ईस्ट, हम अगर ईस्ट साइड को देखें तो कॉटन, वूल एंड सिल्क को ज़्यादा यूज़ किया जाता था, ठीक है। Other natural fibre are also being used in different part of country depending on availability, यानी जहाँ पर जो फाइबर मिल जाता था वहाँ पर उसको यूज़ किया जाता था, ठीक है। 1930 की तरफ synthetic fibre को बनाया गया। सबसे पहला जो synthetic fibre था वो 1930s तक बना, ठीक है। Most synthetic fibre are obtained from petroleum. Petroleum यानी कि जो petroleum प्रोडक्ट होते हैं, petroleum प्रोडक्ट आपने देखा होगा, सब जानते हैं पेट्रोल के बारे में, तो उससे ज़्यादातर जो synthetic fibre है उससे मिल बनते हैं। Natural fibre and coal by the process of polymerization, यानी कि हमारे आसपास में जो नेचुरल जो रिसोर्स है जिसको हम कह सकते हैं पेट्रोल और गैसेस जो है, कोल जो है, इनसे भी पॉलीमराइजेशन करके इनसे synthetic fibres बनाए जाते हैं। नाउ हम यहाँ पर अब एक synthetic fibre के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है रायन। ओके, तो रायन के बारे में जानते हैं। रायन एक सेलुलोज है, ठीक है। Cellulose are converted into rayon by using many chemicals and by following many steps. तो क्या होता है कि एक्चुअली जो रायन है वो सेलुलोज से बनता है और ये एक लिविंग ऑर्गेनिज्म का ही क्या है, पार्ट है, ठीक है। अब सेलुलोज को केमिकली ट्रीट करके, ठीक है, केमिकली ट्रीट करके हम इसको बनाते हैं, इसका पॉलीमराइजेशन करते हैं जिससे कि रायन बनते हैं। Hence it is also considered as semi synthetic, इसलिए इसको पूरी तरीके से सिंथेटिक नहीं कहा जाता, इसको कह सकते हैं कि ये नेचुरल भी है और ये सिंथेटिक भी है, तो इसको सेमी सिंथेटिक कहा जाता है। रीज़न क्योंकि ये सेलुलोज से बनता है। advantages क्या है? It is cheaper to produce, बहुत ईजीली इसको आप प्रोड्यूस कर सकते हो एज कंपेयर टू कॉटन, ठीक है। सिंस ओके, यहाँ पर आप देख रहे हो waste cotton and paper is use in making rayon, यानी कि कॉटन के ही कपड़े, जो कॉटन जो ख़राब हो जाते हैं और पेपर को ही यूज़ करके हम क्या बना सकते हैं, हम रायन बना सकते हैं। Okay, rayon can be blended with other fibre like wool and silk. तो आप रायन को अलग अलग fabric से, fibre से मिला करके भी कुछ नया बना सकते हो।
तो यहाँ पर आप साफ साफ देख सकते हो कि कैसे हमने प्रॉपर्टीज़ दी हुई हैं कि अब रायन जो होता है वो गुड एब्जॉर्बेंट ऑफ स्वेट होता है, यानी पसीना बहुत अच्छे से सोख लेता है, तो मतलब ये गर्मियों में हमें ज़्यादा इससे दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चमकदार, जैसे सिल्क होता है ना, सिल्क की तरह ही ये चमकदार होता है, शाइनी होता है, ठीक है। बहुत इजीली आप इसे पहन सकते हो, ड्रेप कर सकते हो, ठीक है। इसको कलर और वोवन बहुत इस इसमें कढ़ाई भी आराम से हो सकती है, इसको आप बुन भी बहुत अच्छे से सकते हो, ठीक है। तो ये सारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं किसकी हैं, रायन की है। यूजेस क्या हैं अब इसके? ओके, यहाँ पर आप देखेंगे तो ये हेलमेट्स बनाने के काम भी आता है, ठीक है। कैसे? इसको जब आप ग्लास के साथ मिक्स करोगे तो आप इसका हेलमेट बना सकते हो, ठीक है। फिर आप इससे ड्रेसेस, काफ़ी सारे ड्रेस बना सकते हो क्योंकि ये सिल्की होते हैं, सॉफ्ट होते हैं, ठीक है। उसके बाद nylon टायर्स जो होते हैं उनमें भी आप इनको देखोगे, ठीक है। एंड बहुत सारी लग्जरी कार वगैरह होती है, उनमें कुछ कंपोनेंट्स बनाने के लिए इसका यूज़ होता है, ठीक है। Okay, now it's time for us to understand second, क्या अब हम बात करेंगे second synthetic fibre which is nylon, ठीक है। अब nylon के बारे में जानते हैं, nylon क्या है। फर्स्ट, ये अमेरिकन साइंटिस्ट के थ्रू डेवलप हुआ था, ठीक है। कब हुआ था? 1935 में हुआ था। कैसे हुआ था? पॉलीअमाइड नाम का एक पॉलीमर है, उससे बना था। It is the strongest synthetic plastic material, can be moulded in any shape. ये एक synthetic plastic material की तरह है, जैसे कि आपने रस्सी वगैरह देखी होगी, जो मैं अगर बात कर रही थी अभी आपको कि nylon जो होता है स्ट्रॉन्गेस्ट Fibre है अब तक का, तो स्ट्रॉन्गेस्ट होने के कारण क्यों ये जो है ये एक plastic material की तरह भी आपको दिखता है। Nylon has many has many uses as fibre, as sheet, as moulded solid, यानी कि हम nylon को बहुत ही अलग अलग तरीके से यूज़ कर सकते हैं। People believe that nylon has been named since its product were simultaneously launched in New York and London. ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पर हम थोड़े प्रॉपर्टीज़ के बारे में जानते हैं, फोकस करेंगे ताकि हमारा लंबा ना जाए ज़्यादा वीडियो। तो nylon की प्रॉपर्टीज़ क्या है? सेम, ये बहुत चमकदार है, लस्ट्रस है, ईजी टू वॉश है, ओके। उसके बाद फिर हमें यहाँ दिख रहा है कि टेंसाइल है, मतलब कि खिंचाव, बहुत आप इसको स्ट्रेचेबल आप कह सकते हो, ये है, ठीक है। उसके बाद फिर you can see here कि रेजिस्टेंस टू ऑयल, मतलब कि ज़्यादा एब्जॉर्ब वगैरह नहीं करता है, किसी भी कीड़े वीड़े लगने का कोई डर वर नहीं रहता है इनको, ठीक है। ये चीप भी हैं, ठीक है, और water थोड़ा कम पानी एब्जॉर्ब करते हैं इस बॉडी से, बट हाँ थोड़ा एब्जॉर्ब करते हैं, और ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाते हैं। ऐसे ही बहुत सारी जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो आपको nylon में देखने को मिलेंगी। इस कारण से ये एक synthetic fibre है जिसको हम यूज़ करते हैं अपने नॉर्मल लाइफ में, ठीक है।
Now uses of nylon, अभी हमने क्या पढ़ा, properties. Now it's time for us to understand the uses of nylon. Okay, saris बनती हैं स्ट्रेचेबल, जैसे मैंने बताया था लेगीज वगैरह के बारे में, सीट बेल्ट्स बनती हैं, ठीक है, आपने मैंने माउंटेन ropes के बारे में बताया था, ठीक है, थ्रेड वगैरह, parachute, swimming wears, rain coat, track suit, यानी कि फिशिंग नेट्स और ये सारी जो चीज़ें जो जो strong होती हैं ना, ये सारी चीज़ें किससे बनती हैं, nylon से बनती हैं, ठीक है। अगर क्वेश्चन पूछता है कि which is the strongest synthetic fibre, तो that is, uh, nylon. Okay, now it's time for us to understand what is polyester. Polyester जैसे कि हमें साफ पता चल रहा है कि ईस्टर नाम का मोनोमर, क्या नाम है, ईस्टर नाम का एक मोनोमर जो है वो बार बार क्या हुआ है, कंबाइन हुआ है, उसको पॉलीमराइज किया गया है, जिससे कि एक polyester नाम का क्या बना है, केमिकल या synthetic fibre आप कह सकते हो बना है। तो polyester जो है वो आपको बहुत सारे टाइप्स के मिलेंगे अपने सराउंडिंग में। रीज़न ये क्योंकि ये फ्रूट से बनते हैं, तो आप कहोगे अरे फ्रूट से बनने वाला फाइबर, जी हाँ, polyester एक्चुअली फ्रूट से बनते हैं। जैसे कि फ्रूट में जो भी chemicals मिलते हैं उनसे बनते हैं। जैसे कि अल्कोहल और ऑर्गेनिक एसिड्स को कंबाइन करके जो ईस्टर है वो बनता है, ठीक है। तो क्या है ये, ऑर्गेनिक एसिड और अल्कोहल का कॉम्बिनेशन है polyester. उसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट काइंड के टाइप टाइप्स के कॉम्बिनेशन को जब हम करते हैं तो अलग अलग तरह के हमें polyester मिलते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि टेफ्लॉन जो हमारा पैन वगैरह रहता है, नॉन स्टिक पैन होता है, उस पर टेफ्लॉन आप देखते हो तो वो भी एक तरह का polyester है, ठीक है। उसी तरीके से टेरिकॉट हमने कपड़ा यूज़ किया, बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। पॉली वूल आपने देखा होगा आजकल काफ़ी सारे ऐसे वूल आ रहे हैं जो कि natural नहीं है, ठीक है, तो वो भी किससे बनते हैं, polyester वूल। तो ये इसलिए बनते हैं क्योंकि they are very easy to maintain and thing, ठीक है। Here are some properties of polyester. They are tough, light and elastic, ठीक है। टफ भी होते हैं, जल्दी फटते नहीं हैं, ख़राब नहीं होते हैं, हल्के होते हैं, ठीक है, इलास्टिक भी होते हैं, स्ट्रेचेबल भी होते हैं, ठीक है। इनको कीड़े वगैरह नहीं लगते, केमिकल से ये बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस होते हैं, जल्दी सूख जाते हैं, ड्राई है, इजी टू वॉश है, श्रिंक नहीं होते, प्रेस करने का झंझट भी नहीं होता इनको, ठीक है। So this is the property of polyester. अब polyester का uses क्या है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देख रहे हो जो हमने मैग्नेटिक कैसेट वगैरह नहीं होते, आप देखते हो, उसमें स्ट्रिप्स को बनाने में बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, ठीक है। अब ये इनको हेलमेट बनाने में भी यूज़, प्रोटेक्टिव शीट्स बनाने के लिए यूज़ होते हैं। उसके बाद हमारे शर्ट, साड़ीज़ और इन सब चीज़ों को बनाने में भी polyester का यूज़ होता है। Polyester को यूज़ करके हम बहुत सारे प्रोडक्ट्स हमारे सराउंडिंग में हैं जिसको हम बनाते हैं, जैसे मैंने अभी आपको नॉन स्टिक के बारे में बताया, ठीक है। ऐसे ही बहुत सारी जगहों पर हम polyester का यूज़ करते हैं। नाउ यहाँ पर पेट नाम का एक और synthetic fibre है, ठीक है।
ये polyester से सिंपल है, यानी कि सिंपल बोल रही हूँ, सिमिलर है, जिससे कि बॉटल, यूटेंसिल्स वगैरह हम बनाते हैं। तो अभी हमने इस वीडियो में जाना कि synthetic fibres क्या होते हैं, हमें कहाँ से मिलते हैं, और टाइप्स ऑफ synthetic fibres के बारे में जाना कि कैसे बनते हैं। अब next video will be knowing more about plastics, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम क्या जानेंगे, हम plastic के बारे में जानेंगे, इनके टाइप्स क्या होते हैं, कैसे बनते हैं, इन सभी को हम नेक्स्ट वीडियो में यानी कि पार्ट टू में जानेंगे। तब तक के लिए bye bye everyone, take care.